Hello students, welcome to M S classes. Students, आज हमारी टीम आप लोगों के लिए एक और वीडियो लेकर आ चुकी है जिसका हेडिंग है उर्दू apni zaban class 6 chapter number 5 hazrat Mohammad s और इसका हल। ये NCERT class 6 का उर्दू apni zaban का chapter नंबर 5 का सोल्यूशन है और chapter नंबर 5 में जो भी होमवर्क दिया गया है, चाहे वो लफ्ज़ और माना हो या सवाल जवाब हो या फिल इन द ब्लैंक्स हो, सबको इसके अंदर हल किया गया है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके अंदर स्टूडेंट्स अल्फाज और माना को दिया गया है। सबसे पहले लाइन में लफ्ज़ रहेगा, दूसरे लाइन में माना, फिर तीसरे लाइन में लफ्ज़, चौथे लाइन में फिर माना रहेगा। इसी तरीके से नीचे तक दिया हुआ होगा। सबसे पहला लफ्ज़ है विलादत, इसका माना है पैदाइश। दूसरा लफ्ज़ है वफ़ात, इसका माना है इंतकाल, मौत, रहलत। तीनों में से कोई एक माना याद कर सकते हैं आप, या तो इंतकाल या मौत या रहलत। मौत ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए, यानी मौत याद ज़्यादा हो जाएगा तो ये मौत ही याद कर लीजिएगा। सरपरस्ती, इसका माना है देखभाल, निगरानी। जैसे कि आपके अब्बू जो है आपके सरपरस्त कहलाएंगे, क्यों? इसलिए कि वो देखभाल आपकी करते हैं। तिजारत, इसका माना है व्यापार, ये तो समझते हैं आप। दयानत अगला लफ्ज़ है, इसका माना है ईमानदारी। अगला लफ्ज़ है मामलात, इसका माना है मामला की जमा है लेन देन। यानी जैसे कि मामलात ये आप कह सकते हैं ये प्लुरल है और मामला इसका सिंगुलर है और इसका माना है लेन देन। अमानत, ये एक लफ्ज़ है, इसका माना है वो चीज़ जो किसी के पास वक्ती तौर पर हिफाजत के लिए रख दी जाए। जैसे कि आप कहते हैं ना कि यार मुझसे 100 रुपया ले लो, कल मुझे दे देना, तो ये 100 रुपया जो है आप उसको अमानत के तौर पर दे रहे हैं, अमानत कहलाएगा। कबीला, ये एक लफ्ज़ है, इसका माना है एक दादा की औलाद, बड़ा ख़ानदान, गिरोह। जैसे कि आपका दादा, परदादा, चरदादा से आप लोग एक ही साथ रहते हैं तो आपका कहलाएगा कि आप एक कबीले के लोग हैं। अगला लफ्ज़ है हजर असवद, इसका माना है वो काला पत्थर जो काबा की दीवार में लगा हुआ है, यानी एक पत्थर है जो काबा के अंदर लगा हुआ है, उसका नाम है हजर असवद। नसब करना, इसका माना है लगाना। जैसे कि आप दी-, दीवार के अंदर एक बॉल फिट करते हैं तो वो कहा जाएगा कि आप दीवार के अंदर एक बॉल नसब किए हैं। आगे है सुलह, इसका माना है मील मिलाप, समझौता, दोस्ती। तीनों में से कोई एक माना याद कर सकते हैं। जैसे कि दो आदमी में झगड़ा हो गया, आप उसके अंदर दोस्ती करवा दिए तो ये कहा जाएगा कि आपने उन दोनों के अंदर सुलह करवा दिया। मुसावात, ये अगला लफ्ज़ है, इसका माना है बराबरी, सबका बराबर होना, ये माना है।
दूसरे लफ्ज़ में स्टूडेंट्स को ये कहिए कि किसी के साथ भेदभाव ना करना ये मुसावात कहलाता है। जैसे किसी को अमीर है तो ऊंची निगाह से देख रहे हैं, गरीब है नीची निगाह से देख रहे हैं, तो ये मुसावात नहीं होगा, बल्कि सबको एक बराबर से देखिएगा, यानी सबको एक ही कैटेगरी में, तो कहलाएगा कि आप मुसावात कर रहे हैं सबके साथ। बावक़ार अगला लफ्ज़ है, इसका माना है इज़्ज़त वाला। जो भी कोई किसी भी तरीक़े के उसको इज़्ज़त हो तो उसको कहेंगे ये बावक़ार शख्स है। वर्सा, मरने वाले का माल छोड़ा हुआ माल, मरने वाले का छोड़ा हुआ माल या तरका, दोनों में से कोई एक माना याद कर सकते हैं। कोई भी शख्स मरता है तो जो भी माल दौलत छोड़ के जाएगा उसको कहते हैं वर्सा। रसूल, इसका माना है पैगंबर, या दूसरा माना याद कर लीजिए खुदा का पैगाम लाने वाला। अगला लफ्ज़ है काम अंजाम देना, इसका माना है काम पूरा करना। कोई भी आप काम पूरा कर लीजिएगा तो कहा जाएगा आप काम अंजाम दे दिए। अगला लफ्ज़ है जान कुर्बान करना, इसका माना है जान दे देना। अगला लफ्ज़ है हक़ का रास्ता, इसका माना है सच्चाई का रास्ता। अगला लफ्ज़ है हिजरत, इसका माना है वतन छोड़ देना। ये दूसरा माना याद कर सकते हैं Hazrat Mohammad का मक्के से मदीने जाना, यानी Hazrat Mohammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मक्का इनका अपना वतन था, लेकिन इन्होंने मक्का को छोड़कर मदीना चले गए थे, तो क्या कहलाएगा ये? हिजरत कहलाएगा। तो हिजरत का असल माना वही है, अपने वतन से आप कहीं चले गए, यहाँ अपने घर से दिल्ली चले गए, तो दिल्ली चले गए तो कहा जाएगा कि ये हिजरत करके दिल्ली गए हुए हैं, यानी अपने वतन को छोड़कर दूसरी जगह जाकर रहने लगे। मकबूलियत अगला लफ्ज़ है, इसका माना है मशहूर होना, शोहरत। अगला लफ्ज़ है इजाफ़ा, इसका माना है बढ़ना। अगला लफ्ज़ है मिजाज पुरसी, इसका माना है हाल पूछना, खैरियत मालूम करना। अगला लफ्ज़ है तीमारदारी, इसका माना है बीमार की देखभाल, यानी या कोई बीमार है, बीमार शख्स है, आप गए उसकी देखभाल कर रहे हैं बीमार को, तो कहा जाएगा तीमारदारी कर रहा है ये बीमार की। हुजरा अगला लफ्ज़ है, इसका माना है कोठरी, मस्जिद से मिला हुआ छोटा कमरा। हुजरा कहते हैं स्टूडेंट्स कोई भी रूम हो उसको कहा जाएगा हुजरा। ये आम लफ्ज़ है, लेकिन मस्जिद में भी एक इमाम के लिए छोटा सा कमरा बनता है, उसको भी हुजरा कहा जाता है। सुपुर्द खाक करना, इसका माना है मिट्टी के हवाले करना, दफन करना। कोई भी शख्स मर जाता है तो आप मुसलमानों के अंदर देखिएगा कि वो एक कब्र खोदते हैं, उसके अंदर उसको रखते हैं, तो वो कहा जाता है तदफीन किया जा रहा है, उसको दफन किया जा रहा है, उसी को कहा जा रहा है सुपुर्द खाक करना। एक्सरसाइज का अगला पार्ट है स्टूडेंट, सोचिए और बताइए, यानी क्वेश्चन आंसर जिसको आप कह सकते हैं। सबसे पहला सवाल है, Hazrat Mohammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कहाँ हुई? इसका जवाब है Hazrat Mohammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मक्का मुकर्रमा में हुई। दूसरा सवाल है, आपको अमीन और सादिक क्यों कहा जाता है? इसका जवाब है एकदम आसान जवाब, आपको अमीन इसलिए कहा जाता है क्योंकि आप अमानतदार थे, किसी के अमानत में ख़यानत नहीं करते थे। और आपको सादिक इसलिए कहा जाता है क्योंकि आप हमेशा सच बोलते थे, कभी झूठ नहीं बोलते थे।
तीसरा सवाल है, हजर असवद किसे कहते हैं? आसान जवाब, हजर असवद उस काले पत्थर का नाम है जो खाना काबा की दीवार में लगा हुआ है। चौथा सवाल है, Hazrat Mohammad s.a.w ने मिलजुल कर काम करने का तरीक़ा किस तरह समझाया? तो इसका जवाब है, Hazrat Mohammad s.a.w ने एक मजबूत और बड़ी चादर मंगवाई, फिर फरमाया, हर कबीले का सरदार आगे बढ़े और इस चादर का एक एक सिरा अपने हाथों में थाम ले और हजर असवद को खाना काबा की दीवार के पास उठाकर ले चले। चुनांचे उन्होंने हजर असवद को खाना काबा की दीवार के पास ले गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथ से उसको उठाकर खाना काबा की दीवार में सही जगह पर रख दिया। इस तरह Hazrat Mohammad s.a.w ने मिलजुल कर काम करने का तरीक़ा समझाया। अगला सवाल है, आप इबादत करने और गौर फ़िक्र फरमाने के लिए कहाँ जाते थे? इसका जवाब है, आप इबादत करने और गौर फ़िक्र फरमाने के लिए मक्का के पास पहाड़ियों में चले जाते और वहाँ गारे हिरा में अकेले चुपचाप इबादत करते और गौर फ़िक्र फरमाते। छठा सवाल है, जिस किताब में खुदा का मुकम्मल पैगाम है उसका क्या नाम है? इसका जवाब है, जिस किताब में खुदा का मुकम्मल पैगाम है उसका नाम कुरान है। सातवां सवाल है, Hazrat Mohammad की मोहम्मद ने जब पहली बार इंसानों को खुदा का पैगाम सुनाया तो आपकी उम्र क्या थी? इसका जवाब है, Hazrat Mohammad s.a.w ने जब पहली बार इंसानों को खुदा का पैगाम सुनाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र चालीस साल थी। आठवां सवाल है, आपने भी खुदा का पैगाम के ज़रिए खुदा के पैगाम के ज़रिए इंसानों को क्या तालीम दी? ये भी गलत लिखा हुआ है स्टूडेंट्स, जो किताब के अंदर भी ज़ायद है मेरे ख़्याल से। असल सवाल ये होनी चाहिए, आपने खुदा के पैगाम के ज़रिए इंसानों को क्या तालीम दी? ये भी गलत लिखा हुआ है किताब के अंदर भी। आप अपने सर जी से भी आप पूछ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु, इसका जवाब है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा के भेजे हुए पैगाम के ज़रिए इंसानों को ये तालीम दी कि वो अच्छी बातों को इख्तियार करें और बुरी बातों को छोड़ दें, किसी से लड़ाई झगड़ा न करें, किसी पर जुल्म न करें, किसी को न सताएं, हर एक को अपना भाई समझे वगैरह वगैरह। का मतलब यह है कि और भी बहुत चीज़ों को तालीम दी, बहुत चीज़ों की, लेकिन यहाँ पर अगर लिखा जाएगा तो जवाब लंबा हो जाएगा, इसलिए वगैरह लगा दिया गया।
सवाल नंबर 9 है, अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाने में आपको क्या-क्या मुसीबतें बर्दाश्त करनी पड़ी? इसका जवाब है, hazrat Mohammad s.a.w को अल्लाह का पैगाम पहुंचाने में बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ा। जैसे लोग रास्ते में गंदगी बदन पर फेंक देते थे, लोग जान से मार देने की धमकियां देते थे वगैरह, बहुत सारी तकलीफ़ हो देते थे लोग, लेकिन कुछ को यहाँ पर दिया गया है सवाल जवाब लंबा होने की वजह से। अगला सवाल जवाब सवाल है, दुनिया में सबसे पहले किस मज़हब ने औरतों को समाज में बाइज़्ज़त मकाम अता किया? इसका जवाब है, दुनिया में सबसे पहले मज़हब इस्लाम ने औरतों को समाज में बाइज़्ज़त मकाम अता किया। अगला एक्सरसाइज का पार्ट है स्टूडेंट्स, नीचे दिए हुए लफ्ज़ों से खाली जगह को भरिए। यानी ये लफ्ज़ दिया हुआ है, बच्चे, गार हिरा, दाखिल, इंतकाल, फ़ैसले, हजर असवद, पैगंबर, तालीमात, ये चंद अल्फाज हैं। इसमें से चुन चुन कर फिल इन द ब्लैंक्स देना है। तो लफ्ज़ दिया, जुमला दिया हुआ है, इसमें हम भर कर आपको दिखाए हुए हैं, देखते रहिए। कुछ महीने पहले आपके वालिद अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया, ये वाला लफ्ज़ जो है यहाँ पर आएगा। अगर कहीं झगड़ा हो जाता तो लोग फ़ैसले के लिए आपके पास आते, ये जो है फ़ैसला दूसरे नंबर पे लगेगा। लेकिन हजर असवद को नस्ब करने के सिलसिले में एक मुश्किल आन पड़ी, तो यहाँ पर जो है हजर असवद वाला लफ्ज़ जो ये वाला लफ्ज़ यहाँ पर लगेगा। आगे है, आखिर तय पाया कि कल जो शख्स सबसे पहले काबे में दाखिल हो वो इसका फ़ैसला करेगा। दाखिल का लफ्ज़ इस जुमले में लगेगा। और वहाँ गार हिरा में अकेले चुपचाप इबादत करते और गौर फ़िक्र फरमाते। ये गार हिरा का लफ्ज़ इस जुमले में, इस जुमले में फिल इन द ब्लैंक्स रहेगा आपका। जो भी रेड कलर से दिया हुआ होगा वो समझिए फिल इन द ब्लैंक्स है आपका। जिस ज़माने में hazrat Mohammad s.a.w ने अपने पैगंबर होने का ऐलान किया, इसमें जो है फिल इन द ब्लैंक्स पैगंबर रहेगा। अरब की हालत बहुत ख़राब थी, ऊपर वाले जुमले का कुछ टुकड़ा बचा हुआ था। सातवां है, उनके असरात और तालीमात से कबीलों की दुश्मनियाँ ख़त्म हो गई। तालीमात ये फिल इन द ब्लैंक्स रहेगा आपका। एक बार आपने फरमाया बच्चे तो खुदा के बाग़ के फूल हैं, तो बच्चे फिल इन द ब्लैंक्स रहेगा। अगला एक्सरसाइज है, नीचे दिए हुए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए, यानी कुछ लफ्ज़ दिया हुआ है उससे आपको सेंटेंस बनाना है। तिजारत, कबीला, सुलह, मुसावात, हिजरत, ये सब लफ्ज़ है, इससे सेंटेंस बनाया हुआ है। देखिए, मैं तिजारत के सिलसिले में हिंदुस्तान आया। hazrat Mohammad s.a.w कबीला कुरैश से थे, ये कबीला इसमें आ गया। झगड़ा करने वालों की आपस में सुलह कराना बहुत सवाब का काम है, तो इसमें सुलह का लफ्ज़ आ गया, जुमला बना हुआ है सुलह से। मुसावात से भी जुमला बनाना है। hazrat Mohammad s.a.w मुसावात का दर्स दिया, यहाँ पर ने छूट गया हुआ है स्टूडेंट्स।
अगला है, hazrat Mohammad s.a.w मक्का से मदीना हिजरत करके तशरीफ़ ले गए, तो हिजरत से ये जुमला बनाया गया है। अगला जुमला इजाफ़ा से बनाना है, मेरी तनख्वाह में और इजाफ़ा हो गया। तीमारदारी से भी बनाइए एक जुमला, खालिद की तीमारदारी के लिए मैं उसके पास गया। मिजाज पुरसी से भी एक जुमला बनाना है, हमें एक दूसरे की मिजाज पुरसी करनी चाहिए। ये हो गया। अब आगे जो है कुछ और एक्सरसाइज दिया हुआ है जिसको नहीं देना चाहिए लेकिन इसके अंदर दे दिया गया है। देखिए, लिखिए, इसमें एक्सरसाइज है, सवाल और जवाब के शक्ल में मैं बनाया दिया हूँ। hazrat Mohammad के वालिद, वालिदा, चचा और दादा का नाम लिखिए, यानी इसमें पेरेंट्स और इसी तरीके से जो चचा हैं और इसी तरीके से जो दादा हैं, इन चार लोगों का नाम पूछा गया है। इसमें इसका जवाब दिया हुआ है। hazrat Mohammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब्बा का नाम था अब्दुल्ला, चचा का नाम था अबू तालिब और दादा का नाम था क्या, अब्दुल मुत्तलिब। ये दूसरा सवाल है, hazrat Mohammad मक्के से हिजरत करके कहाँ तशरीफ़ ले गए? इसका साफ जवाब है कि मक्का से मदीना गए थे वो, तो hazrat Mohammad मक्के से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले गए। तीसरा सवाल, जब hazrat Mohammad को तरह तरह के लालच दिए गए तो आपने क्या फरमाया? आसान जवाब है, hazrat Mohammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरह तरह के लालच दिए गए तो आपने फरमाया कि अगर तुम मेरे हाथ में, एक हाथ में सूरज और दूसरे हाथ में चांद लाकर रख दोगे तब भी मैं खुदा का पैगाम पहुंचाने से बाज नहीं आऊँगा। चौथा सवाल है, hazrat Mohammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अरब की हालत क्या थी? अरब की क्या हालत थी? इसका जवाब है, hazrat Mohammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अरब की क्या हालत थी? तो इसका जवाब है स्टूडेंट्स, hazrat Mohammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में आने से पहले अरब की हालत बिल्कुल ख़राब थी, यहाँ तक कि लोग अपनी बेटियों को भी ज़िंदा दरगोर कर देते थे। स्टूडेंट्स, इसी सवाल के साथ वीडियो ख़त्म होती है। अगर हमारा चैनल आपको पसंद आया हो, हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे वीडियो पर अगले वीडियो के लिए, यानी हमारे चैनल पर बने रहिए, सॉरी स्टूडेंट्स, हमारे चैनल पर बने रहिए अगले वीडियो के लिए।